Physical quantity and international system of unit या फिर कहें SI unit जिसके बारे में हम आज डिस्कस कर रहे हैं। पहले हम देखते हैं कि Physical Quantity क्या होती है। देखिए, ये जो सारी क्वांटिटीज होती हैं साइंटिफिकली स्टडी हम इन्हें करते हैं, जिन्हें Physical Quantity कहते हैं। Physical Quantity कौन-कौन सी होती हैं? जैसे कि आप जब वेजिटेबल खरीदते हो, सब्जियां खरीदते हो तो उसे किलोग्राम में लेते हो, एक किलो, दो किलो, आधा किलो ऐसे लेते हो तो किलोग्राम में लेते हो। दूध लेते हो तो लीटर में लेते हो, और जब कपड़ा खरीदते हो तो वो मीटर में खरीदते हो। तो ये सारी क्या है, Physical Quantity है। इसके अलावा मेजरमेंट क्वांटिटी भी होती है, जैसे कि temperature, pressure, force, concentration, work, density, ये सारी हमारी क्वांटिटीज होती हैं। Physical Quantity को हम दो पार्ट्स में डिफाइन करते हैं। एक पार्ट तो होता है नंबर में, यानी Physical Quantity को एक तो नंबर में डिफाइन करना, दूसरा होता है उसको यूनिट में डिफाइन करना। जैसे कि 4.5 किलोग्राम, 4.5 किलोग्राम का मतलब क्या है? 4.5 मतलब नंबर, 4.5 क्या है? एक नंबर है। और किलोग्राम, केजी, किलोग्राम, केजी, ये क्या है? एक यूनिट है। तो Physical Quantity दो पार्ट्स हैं, एक तो नंबर में डिफाइन होती है, एक यूनिट में डिफाइन होती है। ये होती है Physical Quantity. अब इसके अलावा ये तो हमारी Physical Quantity हो गई। देखिए, Physical Quantity में हम स्टडी करते हैं, आ, ये जो इसमें हम यूनिट मेजरमेंट करते हैं जिसे SI unit बोलते हैं, यानी International System Of Unit, यानी SI unit. ये यूनिट होती है, इसे डिफाइन किया जाता है एक स्टैंडर्ड रेफरेंस की फॉर्म में, जिसमें हम फिजिकल, Physical Quantities को मेजर करते हैं। अब ये SI units क्या होती हैं? ये जो यूनिट्स होती है स्टैंडर्ड रेफरेंस यूनिट होती हैं। ये एक ऐसी यूनिट होती है जो पूरे वर्ल्ड के लिए सेम होती है। आप वर्ल्ड के किसी भी कोने में चले जाओ, सबके लिए सेम होती हैं। यानी कि अगर वेजिटेबल किलोग्राम है ना, इंडिया में भी वो किलोग्राम ही है, कहीं बाहर भी वो किलोग्राम ही होगी, ठीक है। उनका नाम अलग होते हैं लेकिन किलोग्राम में ही होती है, ठीक है। नेक्स्ट है कि लीटर दूध हम लीटर में लेते हैं तो वो भी लीटर में ही होते हैं। तो अलग-अलग यानी कि ऐसा units, units जो होती हैं वो सेम होती हैं। जैसे वन माइल्स, वन माइल्स को one seven, one seven six zero yards बोलते हैं, इसके इक्वल होता है। ये स्टैंडर्ड है, पूरे वर्ल्ड के लिए स्टैंडर्ड है। One yard is equal to three feet के इक्वल होता है, पूरे वर्ल्ड के लिए स्टैंडर्ड है। यानी ये नहीं है कि अगर हम वन यार्ड को थ्री फीट ये इंडिया में बोल रहे हैं तो बाहर कुछ और बोलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। One foot is equal to twelve inch के इक्वल होता है, ये स्टैंडर्ड होता है। तो अलग-अलग हम ये जो मेजरमेंट है ये साइंटिफिक मेजरमेंट होती हैं।
और देखिए ये जो फ्रेंच एकेडमी के साइंस, फ्रेंच एकेडमी के जो साइंस थी उसमें 1791 में इन्हें इंट्रोड्यूस किया था। और इसमें कुछ और चीजें भी होती हैं। एक नया सिस्टम मेजरमेंट आई थी, उस सिस्टम मेजरमेंट को मैट्रिक सिस्टम बोला गया था। मैट्रिक सिस्टम में अलग-अलग units होती हैं Physical Quantity की, तो इसमें ये एक दूसरे से रिलेटेड होती हैं। इसकी इसमें क्या है, 10 की पावर ले लेते हैं, 10 की पावर से इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। वो कैसे, यानी कि 1 kilometre, 1 kilometre is equal to ten raise to power 3 metre के, ठीक है ना, यानी कि 1 kilometre is equal to 1000 metre के इक्वल होगा। हमने इसको लिख दिया ten raise to power 3 metre के इक्वल, इसके पावर 10 की पावर में लिख दिया, उसे मैट्रिक सिस्टम बोलते हैं। 1 centimetre is equal to ten raise to power minus two metre के इक्वल होता है। तो इस सिस्टम में हम फाउंड करते हैं और ये जो सिस्टम है इसको मैट्रिक सिस्टम बोला जाता है। तो इस तरह से हम अपनी SI Units को रिप्रेजेंट करते हैं। हमारे पास, अ, नंबर अलग-अलग सिस्टम्स होते हैं, जैसे कि किलोग्राम किस, किस चीज में होता है, मास में, भार में लेते हैं। मीटर को क्या होती है, लेंथ के लिए होती है, और ड्यूरेशन सेकंड्स में होती है। इस तरह से हम इसे रिप्रेजेंट करते हैं। हमारे पास 7 बेसिक Physical Quantities हैं और उनकी SI Unit 7 बेसिक हैं जो उनको लिया गया। बेसिक कौन-कौन सी हैं Physical Quantity जो कि नॉर्मल है, length, mass, time, electric current, thermodynamic temperature, amount of substance और ल्यूमिनस इंटेंसिटी। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, लेंथ को हम एल से डिनोट करते हैं, इसकी SI यूनिट होती है मीटर, यानी कि लेंथ को हम मीटर में लेते हैं। सिंबल होता है स्मॉल एम। मास को हम स्मॉल एम इसका सिंबल होता है, इसको किलोग्राम में यानी सिंबल केजी में लेते हैं, इसकी SI यूनिट किलोग्राम होती है। टाइम को स्मॉल टी में लेते हैं, इसकी SI यूनिट होती है सेकंड, इसे एस से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक करंट। करंट को आई, कैपिटल आई से डिनोट किया जाता है, इसकी SI यूनिट है एम्पियर, इसको कैपिटल ए से डिनोट किया जाता है। थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर जिसे कैपिटल डी से डिनोट किया जाता है, इसे होते केल्विन में लेते हैं, जिसे कैपिटल के से डिनोट किया जाता है। नेक्स्ट है अमाउंट ऑफ सब्सटेंस जिसे एन से लिया, कैपिटल एन से रिप्रेजेंट किया जाता है, इसकी SI यूनिट होती है मोल और इसे एम ओ एल रिप्रेजेंट किया जाता है। नेक्स्ट है ल्यूमिनस इंटेंसिटी जिसे आई वी से डिनोट किया जाता है और इसकी SI यूनिट होती है कैंडला, तो इसका जो सिस्टम होता है इसे सी डी से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये सारी जो होती है Physical Quantities जो है हमारी 7 बेसिक Physical Quantity है, उनकी SI Units और उनके सिंबल्स हैं।
Thank you for watching this video. और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.